हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो मैंने अपने एक्सपीरियंस से देखा है, जो मेरे काफ़ी क्लाइंट्स ने किया है kidney failure के केस में। जनरली हम एलोपैथिक ट्रीटमेंट में क्या करते हैं, आइदर डायलिसिस करते हैं या लॉट ऑफ ड्रिप्स देते हैं, देयर बाई उसके ब्लड वॉल्यूम को इंक्रीज करते हैं और टॉक्सिन्स को रिलीज करते हैं वाया यूजिंग डायोटिक्स। इस प्रकार से creatinine लेवल धीरे धीरे बॉडी में कम होता है और ये लाइन ऑफ ट्रीटमेंट होता है। लेकिन देखिए, किडनी प्रॉब्लम का सिर्फ एलोपैथिक इलाज नहीं है, बहुत बार किडनी को आपको सपोर्ट करना पड़ता है with help of some other Ayurvedic this thing also. अब उसमें हमने यूज किया, हमारे काफ़ी क्लाइंट्स ने यूज़ किया है कॉर्न सिल्क, जो मकई होता है उसका छल्ला। ये काफ़ी बेनिफिशियल होता है किडनी प्रॉब्लम में, creatinine को लो करने में एंड स्टोन्स की प्रॉब्लम में। आपने क्या करना है, मकई के छल्ले को, कॉर्न सिल्क को रिमूव करना है, उसको कलेक्ट करके उसको सुखा देना है धूप में। सूखने के बाद क्या करना है, आपने आधा लीटर पानी लेना है। आधा लीटर पानी में अराउंड 200 ग्राम, hundred, one fifty to two hundred gram corn silk डालना है। उसको उबालना है जब तक कि पानी सूख के वन फोर्थ ना हो जाए। जब पानी सूख के वन फोर्थ हो गया बॉयल करने से, उसका काढ़ा बन गया, तो उसको आप आराम से रख लें और ज़्यादा नहीं, तीन चम्मच सुबह, तीन चम्मच शाम अपने dog को पिलाएं। उसको उसको creatinine के लेवल को लो करने में काफ़ी हेल्प, हेल्प होगा। ये बहुत बड़ा किडनी टॉनिक है। अगर आपके dog को स्टोन्स की प्रॉब्लम हो रही है तो स्टोन्स को भी फिल्टर करने में काफ़ी हेल्प होगा और उसका creatinine लेवल जल्दी लो हो जाएगा, एटलीस्ट वो मेंटेन होता रहेगा। ये बहुत बड़ा किडनी टॉनिक के रूप में आप यूज कर सकते हैं। तो याद रखें दोस्तों, corn silk is very useful in kidney problem. Thank you friend, thank you very much.